तो चलिए दोस्तों, आज मैं लेकर के आया हूँ Go Verb. इस वीडियो में जानेंगे Go Verb का हिंदी मीनिंग और जानेंगे Go Verb का पांचों फॉर्म और जानेंगे Go Verb से मिल कर के कौन कौन सा वर्ड मीनिंग बना है और और जानेंगे Go Verb से जुड़ी हुई कुछ फ्रेजल वर्ब और जानेंगे किस तरीके से Go Verb का यूज सेंटेंस में किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो की। तो यहाँ पे लिखे हैं टू गो, तो इसलिए लिखे हैं दोस्तों क्योंकि अगर हम केवल गो बोलते हैं तो वो ऑर्डर हो जाएगा, यानी आप वर्ब के किसी भी फॉर्म के वी वन का यूज करते हैं तो वो ऑर्डर हो जाता है या फिर सलाह हो जाता है, इसीलिए वी वन के आगे टू लिखा जाता है। जैसे कि आप लोग देखे होंगे किसी भी डिक्शनरी में, चाहे वो ऑक्सफोर्ड का डिक्शनरी हो या फिर किसी भी स्पोकन इंग्लिश का डिक्शनरी हो, तो उसके आगे टू लिखा जाता है, क्योंकि जो वर्ब का मेन फॉर्म होता है उसके आगे टू लिखा ही जाता है। तो चलिए जानते हैं कि Go Verb का हिंदी मीनिंग होता है जाना, प्रस्थान करना, गुजर जाना यानी मर जाना, चलना, आगे बढ़ाना, विदा लेना या फिर होना। तो यही होता है दोस्तों Go Verb का हिंदी मीनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Go Verb का पांचों फॉर्म। तो यहाँ पे लिखे हैं दोस्तों Go Verb का पांचों फॉर्म, जिसका वी वन होता है गो, वी टू होता है went, वी थ्री होता है गोन, वी फोर होता है going और वी फाइव होता है गोज। हम बतला दें दोस्तों आप लोगों को कि जब हम आप लोगों को प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस पढ़ाएंगे तो वहाँ पे वी वन और वी फाइव का यूज पढ़ाएंगे। जैसे अगर हम बोलना चाहें कि वह जाती है तो हम बोलेंगे सी गोज। राम जाता है तो राम गोज, यानी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यहाँ पे हम लगाएंगे वी फाइव और सब्जेक्ट प्लूरल हो, जैसे हमको बोलना हो कि आप जाते हैं तो मैं बोलूँगा you go. Ram और श्याम जाते हैं तो हम बोलेंगे राम एंड श्याम गो। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में वी वन और वी फाइव का यूज किया जाता है और पास्ट इंडिफिनिट टेंस में वी टू का यूज किया जाता है। जैसे अगर हमको बोलना हो कि राम गया तो हम बोलेंगे राम went. राम दिल्ली गया तो राम went टू दिल्ली। इसी तरीके से वी थ्री का यूज दोस्तों परफेक्ट टेंस में किया जाता है। वी फोर का यूज दोस्तों प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में किया जाता है और किया जाता है दोस्तों प्रेजेंट पार्टिसिपल के रूप में।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Go Verb से कौन कौन सा वर्ड मीनिंग मिलकर के बना है। तो यहाँ पे लिखे हैं हम goer singular noun, goers plural noun, यानी जो Go Verb की क्रिया को करता है उसको बोला जाता है गोवर, यानी जाने वाले को या फिर चलने वाले को बोला जाता है गोवर। और जाने वाले या फिर चलने वाले की संख्या एक से अधिक हो दोस्तों तो उसको हम बोलेंगे गोवर्स। तो गोवर यानी जाने वाला और गोवर्स यानी जाने वाले। अगला वर्ड है दोस्तों going, goings. Going singular noun है और गोइंग्स प्लूरल नाउन है, जिसका हिंदी मीनिंग होता है जाना, गमन, प्रस्थान, रवानगी। अगला वर्ड है दोस्तों going. जब going शब्द का यूज एडजेक्टिव के रूप में किया जाता है तो उसका हिंदी मीनिंग होता है दोस्तों चलने वाला, काम देने वाला। अगला वर्ड मीनिंग है going ऑन। जब एडजेक्टिव के रूप में going ऑन का प्रयोग किया जाता है तो इसका हिंदी मीनिंग होता है चलने वाला, काम देने वाला, चलती अवस्था में। अगला वर्ड मीनिंग है जो कि फ्रेजल वर्ब है और गो से ही बना है, गो अबाउट, जिसका हिंदी मीनिंग होता है कोशिश करना। अगला वर्ड है गो अक्रॉस। गो अक्रॉस का हिंदी मीनिंग होता है सभी ओर जाना। अगला वर्ड है अगर आपको बोलना हो गो आफ्टर, जो कि फ्रेजल वर्ब है। अगर आप फ्रेजल वर्ब के रूप में यूज करते हैं गो आफ्टर का तो इसका हिंदी मीनिंग होता है खोज करना, तलाश करना। और अगर आप Go Verb का यूज वर्ब के रूप में करते हैं और उसके बाद आप आफ्टर का यूज प्रीपोजिशन के रूप में करते हैं तो वहाँ पे इसका हिंदी मीनिंग होगा गो आफ्टर का बाद में जाना। अगला फ्रेज है गो अगेंस्ट, यानी इसका हिंदी मीनिंग होता है खिलाफ जाना। आप किसी के खिलाफ जाते हैं तो आप बोलेंगे गो अगेंस्ट। अगला वर्ब है गो बैक। ये गो बैक फ्रेजल वर्ब है जिसका हिंदी मीनिंग होता है वापस लौटना।
अगला वर्ड है दोस्तों गो बैड, यानी खराब होना, सड़ना। जैसे कि खाना सड़ जाता है दोस्तों तो आप खाना के लिए बोलेंगे गो बैड। अगला वर्ड है गो बैलिस्टिक, गो बैलिस्टिक, जिसका हिंदी मीनिंग होता है आग बबूला हो जाना। ये फ्रेजल वर्ब है दोस्तों। अगला फ्रेजल वर्ब है गो क्रेजी, जिसका यूज बहुत स्पोकन में किया जाता है और इसका हिंदी मीनिंग है दीवाना हो जाना। जैसे अगर हमको बोलना हो कि तुम दीवाने हो गए हो तो हम बोलेंगे you have gone crazy, you have gone crazy, आप दीवाने हो गए हो। अगला वर्ड है दोस्तों जो कि फ्रेजल वर्ब है go deeply into, go deeply into, जिसका हिंदी मीनिंग होता है व्यस्त होना। अगला शब्द है गो डाउन, गो डाउन, ये फ्रेजल वर्ब है दोस्तों और इसका हिंदी मीनिंग होता है नीचे आना। अगला वर्ड है दोस्तों जो कि फ्रेजल वर्ब है गो डच, गो डच, जिसका हिंदी मीनिंग होता है साझा करना या रुपया मिलाना। यानी किसी चीज़ में आप पैसा मिलाते हैं तो वहाँ पे बोलेंगे गो डच। अगला वर्ड मीनिंग है जो कि फ्रेजल वर्ब है go for a drive, go for a drive, जिसका हिंदी मीनिंग होता है सैर करना। अगला फ्रेजल वर्ब है go for broke, go for broke, जिसका हिंदी मीनिंग होता है किसी चीज़ को प्राप्त करने का बहुत प्रयास करना। यानी किसी चीज़ को प्राप्त करने का बहुत प्रयास करने को इंग्लिश में बोला जाता है गो फॉर ब्रोक। अगला वर्ड है दोस्तों go gunning for, go gunning for, जो कि फ्रेजल वर्ब है और जिसका हिंदी मीनिंग होता है शिकार करना। अगला फ्रेजल वर्ब है दोस्तों गो ग्रीव, बाल सफ़ेद हो जाना। बाल सफ़ेद हो जाना को इंग्लिश में बोला जाता है गो ग्रीव या बोलिए गो ग्रे। अगला वर्ड मीनिंग है गो हे वायर, इसको हे वायर पढ़ा जाता है दोस्तों। गो हे वायर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है घबराना। अगला फ्रेजल वर्ब है गो इन। गो इन का हिंदी मीनिंग होता है अंदर या भीतर आना, या किसी चीज़ में आप भाग लेते हैं या हिस्सा लेते हैं तो उसको भी बोला जाता है गो इन। अगला वर्ड है, अगला फ्रेजल वर्ब है दोस्तों गो इन फॉर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है हासिल करना। अगला फ्रेजल वर्ब है गो इनटू, जिसका हिंदी मीनिंग होता है प्रवेश करना, हिस्सा लेना। अगला फ्रेजेज है गो इनटू लिक्विडेशन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है बंद करना। अगला फ्रेज है दोस्तों गो मैड, जिसका हिंदी मीनिंग होता है पागल या उन्मत्त हो जाना। पागल होना को बोला जाता है गो मैड। अगला फ्रेज है गो ऑफ। गो ऑफ, जिसका हिंदी मीनिंग होता है विस्फोट करना। अगला फ्रेज है गो ऑन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है जारी रखना, यानी किसी काम को आप जारी रखते हैं तो वहाँ पे गो ऑन फ्रेजल वर्ब का यूज किया जाता है। अगला फ्रेजल वर्ब है गो ऑन द स्ट्रीट्स, जिसका हिंदी मीनिंग होता है वेश्यावृत्ति करना, वेश्यावृत्ति करना। अगला वर्ड है दोस्तों जो कि फ्रेजल ही वर्ब है गो ऑन टूर, जिसका हिंदी मीनिंग होता है यात्रा करना। अगला फ्रेजल वर्ब है go pit a pat. Go pit a pat, जिसका हिंदी मीनिंग होता है धड़कना। अगला फ्रेजल वर्ब है दोस्तों गो स्लो डाउन, जिसका हिंदी मीनिंग होता है सावधान होना। अगला फ्रेजल वर्ब है गो स्लोली। ये बतला दूं दोस्तों कि यहाँ पे गो जो है वर्ब है और स्लोली जो है एडवर्ब है, तो इसका हिंदी मीनिंग होता है गो स्लोली का धीरे धीरे चलना। अगला फ्रेजल वर्ब है गो थ्रू। गो थ्रू का हिंदी मीनिंग होता है के माध्यम से जाना, या फिर आप किसी काम को कंप्लीट करते हैं तो उसको भी इंग्लिश में बोला जाता है दोस्तों गो थ्रू। अगला वर्ड मीनिंग है go to glory. Go to glory का हिंदी मीनिंग होता है दोस्तों मरना।
Go to grass. Go to grass का हिंदी मीनिंग होता है गिरना। अगला फ्रेजल वर्ब है दोस्तों go to pieces. Go to pieces, जिसका हिंदी मीनिंग होता है टुकड़े टुकड़े हो जाना, चकनाचूर हो जाना, यानी कोई चीज़ गिर करके चकनाचूर हो जाता है तो उसको आप बोलेंगे गो टू पीसेस। अगला फ्रेजल वर्ब है go to pot. Go to pot का हिंदी मीनिंग होता है तबाह हो जाना। अगला फ्रेजल वर्ब है दोस्तों go to sleep. Go to sleep का हिंदी मीनिंग होता है सो जाना। यहाँ पे कुछ लिखे हैं दोस्तों गो का किस तरीके से यूज किया जाता है। जैसे अगर आप गो के बाद कोई वर्ब का यूज करें तो उसका पांचवा फॉर्म लिखा जाता है, जैसे go dancing, go swimming, go home. इसके बीच में कोई भी प्रीपोजिशन नहीं लगेगा। गो गो स्कूल। तो यहाँ पे बतला दूँ दोस्तों कि अगर आप इस तरीके से लिखते हैं तो इसके बीच में लगेगा टू प्रीपोजिशन। इसके बीच में आप लगाएंगे टू प्रीपोजिशन, जैसे go to school, go to bed, go to church. अगला वर्ड है दोस्तों go a date, go vacation, go cruise. अगर आपको इस तरीके से यूज करना हो, गो फॉर अ वॉक, जो कि फ्रेजल वर्ब है, टहलने के लिए जाना, गो फॉर अ स्विम, तैरने के लिए जाना, गो फॉर अ रन, दौड़ने के लिए जाना। तो अगर आपको बोलना हो दोस्तों वह जाता है, जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो आप बोलेंगे ही गोज। यह सिंगुलर सब्जेक्ट है और ये वर्ब का फाइव फॉर्म है। बतला दूं कि जब भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो उसके साथ में भी फाइव का यूज किया जाता है, इसीलिए हम ही के साथ में गोज का प्रयोग किए हैं। अगर आपको बोलना हो वह जा चुका है तो आप बोलेंगे he is gone, he is gone, वह जा चुका है। अगला सेंटेंस है दोस्तों वह जा रहा है, तो आप इसको इंग्लिश में बोलेंगे ही इज going, वह जा रहा है। यहाँ पे going verb का फोर्थ फॉर्म है। अगर आपको बोलना हो वह चार दिनों से जा रहा है तो आप बोलेंगे ही हैज़ बीन going, वह जा रहा है फॉर फोर डेज, चार दिनों से। अगर आपको बोलना हो आप जाते हैं तो आप बोलेंगे यू गो, आप जाते हैं तो आप बोलेंगे यू गो।
अगला सेंटेंस है दोस्तों, आप जा रहे हैं, तो इसको आप बोलेंगे यू आर going, आप जा रहे हैं। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं कि किस तरीके से आप Go Verb का यूज ऑर्डर देने के रूप में करेंगे। तो अगर आपको किसी को ऑर्डर देना हो कि जाओ तो आप बोलेंगे गो। अगर आपको ऑर्डर देना हो कि पटना जाओ तो आप बोलेंगे गो टू पटना। अगर आपको ऑर्डर देना हो कि राम के साथ पटना जाओ तो आप बोलेंगे गो टू पटना, पटना जाओ विथ राम, राम के साथ। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि गो टू पटना, पटना जाओ विथ राम, राम के साथ, यानी राम के साथ पटना जाओ। अगर आपको बोलना हो या किसी को ऑर्डर देना हो कि राम के साथ पटना सावधानी पूर्वक जाओ तो आप इंग्लिश में बोलेंगे गो टू पटना, पटना जाओ विथ राम, राम के साथ, केयरफुली यानी सावधानी से। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ go to Patna with Ram, Ram के साथ पटना जाओ सावधानी से। अगर आपको बोलना हो दोस्तों कि भाड़ में जाओ, नरक में जाओ, तो आप बोलेंगे गो टू हेल। तो आपको दोस्तों जब भी आप किसी को ऑर्डर दें तो गो के बाद टू प्रीपोजिशन दें और उसके बाद यहाँ पे स्थान का नाम दें, जैसे गो टू पटना, पटना जाओ, गो टू सिवान, सिवान जाओ, गो टू दिल्ली, दिल्ली जाओ। इस तरीके से आप ऑर्डर दे सकते हैं। अगर आपको बोलना है कि पढ़ने जाओ तो आप बोलेंगे go to read, go to sleep, सोने जाओ। तो इस वीडियो से अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी सीखने को मिला होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि कौन से वर्ब के ऊपर मैं आप लोगों की मदद करूं ताकि आप लोग भी बेहतर से बेहतर इंग्लिश सीख पाएँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ मिलेगा, आप लोग पीडीएफ का यूज कर सकते हैं लर्निंग के लिए।